अगर आपके दांत में भी कीड़े लग गए हैं, बहुत सारे सड़ गए हैं, कालापन हो गया है, या फिर आपके दांत में दर्द रहता है, या फिर आपके दांत पीलापन है, तो फ्रेंड्स इसे आप हटाना चाहते हैं तो चलिए आज जो हम नेचुरल रेमेडी लेकर आए हूँ बहुत ही कमाल का है फ्रेंड्स। एक बार में ही आपका दांत का दर्द और जो
प्रॉब्लम दूर हो जाएगा। तो दांत जब कीड़े लग जाते हैं तो दांत में अचानक से दर्द होने लगते हैं, जिससे कि बहुत सारा दर्द होता है और हमें बर्दाश्त भी नहीं हो कर पाते हैं। इसके लिए हमें डॉक्टर के पास जाना ही पड़ता है।
Home Remedy जो लेकर आई हूँ फ्रेंड्स, इस तरीके से आपके पीले भी दांत हो गए हैं या फिर इस तरीके से बच्चे का भी दांत सड़ गए हैं, तो ये Home Remedy से आप बहुत ही अच्छे से दांत को चमका सकते हैं और बच्चे के लिए भी लेकर आए हैं फ्रेंड्स ये रेमेडी। तो चलिए आज ये रेमेडी एक बार यूज करेंगे फ्रेंड्स और दांत का दर्द में जितने भी कीड़ा लगा हुआ है या फिर पीलापन है, पैरिया का बीमारी है या दांत से ब्लड जा रहा है, तो ये सब बीमारी से छुटकारा पा सकते हैं ये घरेलू उपाय से। तो फ्रेंड्स इसे हमें डेली ही यूज करना पड़ता है, दिन भर में एक बार ज़रूर इसे यूज करें जब आपका टाइम मिले। तो फ्रेंड्स हमें इस, इसमें क्या-क्या मिलाना है और क्या-क्या इसमें डालना है वो सब बताएंगे, आप लोग पूरा वीडियो में बने रहिए। हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और शेयर भी कर दें। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ले लिए हैं लहसुन। अब ये लहसुन को हमें छील लेना है। तो जैसे कि आप जानते ही हैं लहसुन हमें बहुत सारे ऐसे ऐसे यूज में लेते हैं। आज जो हम यूज में लेने वाले हैं फ्रेंड्स वो है कि हमारे दांत में जो भी प्रॉब्लम है, आप दांत से परेशान हैं, बच्चे हैं या फिर बड़े हैं, फ्रेंड्स हम ये जो Home Remedy लेकर आए हूँ कोई भी इसे यूज कर सकते हैं। तो बस फ्रेंड्स हमें करना क्या है, यहाँ पे छील लिए हैं और छीलने के बाद यहाँ पे हम खलबट्टा में इस तरीके से बारीक बारीक चूर लेंगे, ठीक है ना। हमें इसे मिक्सी में नहीं पीसना है। आप सोच रहे होंगे कि मिक्सी में भी तो पीस लेंगे, तो नहीं फ्रेंड्स ऐसा नहीं है। आप मिक्सी में पीसोगे तो वो पूरा पेस्ट की तरह बन जाएगा, तो वैसा नहीं करना है। हमें बस इस तरीके से दरदरा ही कूट लेना है लहसुन को। और बस एक कटोरी में हम इस तरीके
लहसुन को हम इस तरीके से बारीक कूट लिए हैं और फिर हमें एक बर्तन में इस तरीके से निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स आपको ज़्यादा बनाना है तो आप ज़्यादा ले सकते हैं, नहीं तो फिर दो तीन कलियां आपके लिए काफ़ी है। और इस तरीके से थोड़ा सा आपको हल्दी मिलाना है, थोड़ा सा हल्दी मिलाकर इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। आपके दांत में कीड़ा लगा हुआ है फ्रेंड्स तो आप इसको
थोड़ा सा इसको अच्छी तरीके से हम मिला लेंगे। उसके बाद इसको जो है अच्छे से मिल गया है तो हल्का सा हमें इसमें डालना है सरसों का तेल, ठीक है। तो फ्रेंड्स आपको कहना चाहती हूँ कि ये जो जिनके दांत में कीड़ा लगा हुआ है ये उनके लिए ये है, ठीक है। आप ध्यान रखें फ्रेंड्स, कीड़ा लगा हुआ है, दांत सड़ गया है आपका, उसके वजह से आपको बहुत सारा दर्द हो रहा है, तो आप तुरंत ये HomeRemedy आप घर पे तैयार करें और फिर ये आप अपने दांत पे अच्छे से लगाइए, आपको बहुत सारा राहत मिलेगा फ्रेंड्स। ये बहुत ही कमाल का ये जो HomeRemedy है ना, बहुत ही राहत मिलता है फ्रेंड्स, आप यकीन करिए। और इस तरीके से यदि आपके दांत में पायरिया की बीमारी है या फिर आपके मसूड़े से ब्लड जा रहा है फ्रेंड्स, तो आप इस क्या करें, इस तरीके से जिनको दांत में कीड़ा लगा हुआ है ध्यान से सुनिए, उनके लिए हम ये बता रहे हैं। थोड़ा सा कॉटन लेना है और फिर इस तरीके से हल्का सा ले लेना है ये जो हम HomeRemedy बनाए हैं। तो फ्रेंड्स इसमें बच्चा का है तो आप इस तरीके से लेकर एक कॉटन में या फिर बड़ा आप यूज कर रहे हैं तो थोड़ा सा ज़्यादा लें। इस तरीके से भर कर जहाँ पे भी आपके दांत में कीड़ा लगा हुआ है वहाँ पे आप इस तरीके से रख दें जहाँ पे कीड़ा लगा हुआ है। और इस तरीके से आप 10 मिनट रखते हैं अपने दांत के ऊपर, तो फ्रेंड्स आपके जो कीड़ा लगा हुआ है दर्द वो बहुत ही राहत मिलेगा, क्योंकि हल्दी जो है वो दर्द को बहुत ही जल्दी राहत मिलता है। और ये सरसों का तेल ये दांतों के लिए रामबाण उपाय है फ्रेंड्स। और यदि आपके दांत पीलापन है या फिर आपके दांत से मसूड़े से ब्लड जाता है तो आप क्या करें, या पीलापन है तो आप इसमें हल्का सा मीठा सोडा मिलाएं, एक चुटकी। बच्चे के लिए बना रहे हैं तो फ्रेंड्स आप ना डालें, बड़े के लिए बनाना है, ज़्यादा दांत आपका गंदा है तो आप एक चुटकी मीठा सोडा इसमें डालकर अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। और फिर ब्रश से नहीं, आप उंगली की मदद से अपने दांत पे अप्लाई करें, आपका दांत हीरा की तरह चमकने लगेगा। फ्रेंड्स आप ये रेमेडी को एक बार यूज कर कर देखें। तो कैसा लगा आज का वीडियो, कल मिल।